दोस्तो पिछले वीडियो के अंडर हमने चेन्ने के चारे लिग मैचेश का चेडियूल आप लोगों को दिया था तो आज के इस वीडियो में हम लोग रजस्तन रोयल्स के चेडियूल के बारे में बात करने बला है तो राजस्तन रॉयल्ज के जितने भी मैच्छाष होने बाल है किस के खिलाब है काँपार ह। कितने बज़े से हैं तो सादा कुछ इस विदिए को पता चलने बाला है। और वो Kings 11 पंजाब के एगेंज खेलेगी और जो प्लेज है वो फिर से वो चार्ज आई है 30 सिटमबर को रजस्तान अपना तीसरा मैच खेलेंगे KKR के एगेंज वो खेलेंगे चाम को 4-7 बज़े से ही चुरू होगा और जो प्लेज है बोड है डुबाई तो 3 अक्टूबर को रजस्तान रोल्स अपना अगला मैच खेलेंगे RCB के एगेंज तो ये जो मैच है ये डुबाईर के 4-3 बज़े से चुरू होगा और जो प्लेज है वो आभुडवी तो 6 अक्टूबर को रजस्तान रोल्स अपना पासवा मैच खेलेंगे Mumbai Indians के खेलाब तो चाम को 4-7 बज़े से मैच चुरू होगा और जो प्लेज है वो फिर से अभुडवी 9 अक्टूबर को रजस्तान रोल्स अपना चठा मैच खेलेंगे Delhi Capitals के खेलाब तो चाम को 4-7 बज़े से चारजा पर ये मैच खेला जाएगा 11 अक्टूबर को रजस्तान का मैच है ऐसा रेज के खेलाब तो दो पहर के 3-3 बज़े से ये मैच खेला जाएगा दुबई के स्टेडियम पर 14 अक्टूबर को फिर से रजस्तान खेलेगी Delhi Capitals के खेलाब तो चाम को 4-7 बज़े से ये मैच खेला जाएगा तो ये मैच भी दुबई के स्टेडियम पर ही होगा तो 14 अक्टूबर को फिर से रजस्तान खेलेगी मुंबाई इंडियन के खेलाब तो चाम को 4-7 बज़े से मैच शुरू होगा और ये मैच खेला जाएगा अबुडबी में उसके बड़ 20 अक्टूबर को फिर से रजस्तान खेलेगी लिग मैच खेलेगी के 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 खेलाब तो ये मैच भी खेला जाएगा चाम को 4-7 बज़े से डुबई में तो दोस्तो आज मैंने आपको रजस्तान रोयल्स की पूरी जो चेडियूल है लिग मैच के तो चारा आपको बटा दिया है तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया है तो अगले वीडियो के अंडर आप किस तीम का चेडियूल पाना साथ हो कॉमेंट करके जरूर बटाना और चैनल को अगर आपने अभी तक भी सब्सकाइब नहीं किया है तो अभी सब्सकाइब करके बेल एकन को प्रेस करके औल पे क्लिक कर लो मैं इसी पखर के वीडियो से आप लोगों के लिए लाटा रहता हो तो अगर आपको ये वीडियो पस